हेलो इन हाई मैं हूँ विदे सिंग और आप देख रहे हैं बजुका स्वागत है आज के हमारे स्पेशल शो प्यार की अनकही बाते जहां हम आपके साथ में शेयर करेंगे दिल जुणने से लेकर दिल तूटने तक शादी से लेकर डिवॉस तक उन पर हम खुल कर बात करेंग और आज हमारे the cute couple हैं भाई ये couple वो हैं जो कि काफी ज्यादा मशूर हैं लोगों के बीच में इने काफी ज्यादा पसंद किया जाता है और जही हां मैं बात कर रही हूं the one and only cute couple तेजस्वी प्रकाश and करन कुंद्रा देखा जाए तो इन दोनों की hashtags काफी ज्यादा चलते है है एश्टाग तेजरन चुई हां आज हम तेजरन के ऊपर बात करेंगे आखिर कैसे हुई थी शुरुवात इनकी प्यार की और कैसे मुलकात हुई और कैसे थे इनके पहले प्यार के रिष्टे और कैसा चल रहा है इनका सफर तो चलिए शुरुवात करते हैं वीडियो से बड़े बुज़ुर्ख कह गए हैं कहते हैं ना प्यार अच्छे से अच्छे इंसान को बिगाड कर और बरबाद करके रख देता है लेकिन ये दोनों का मामला थोड़ा हट के है क्योंकि देखा जाए तो इंसान प्यार करता है वो कहीं न कहीं अपने करियर को पीछे छोड़ देता है लेकिन ये दोनों में ऐसा कुछ नहीं हुआ ये दोनों करियर वाइस भी बढ़ रहे हैं और साथ-साथ इनका प्यार भी बढ़ रहा है कैसे हुई थी इनकी पहले मुलाकात देखा जाए तो दोनों को बिग बॉस में साथ में देखा गया था और ऐसे में दोनों को देखकर कोई नहीं कह सकता था कि ये दोनों भाई जोड़ी आगे जाकर कपल बन जाएंगे और प्यार का ऐसा परमान चुड़ाएंगे जी हाँ वैसे अब बात करते हैं कि इनकी प्यार की शुरुआद कैसे हुई जब ये बिग बॉस में उस समय एंटर हुए थे तब दोनों के बीच में खास दोस्ती नहीं थी बातचित भी नहीं करते थे ये लोग एक दूसरे से पर ऐसे में जब दीरे दीरे इनकी बात की शुरुआद हुई तब वहाँ पर इनका फ्रेंडशिप का टैग आया फिर बेस्ट फ्रेंड का टैग आया और उसके बाद में इन्हों ने लव कपल्स का टैग ले लिया जी हाँ वहाँ के जो कुछ लोग थे उनका कहना था कि भाई ये पियार स्टंट के लिए ये लोग ऐसा कर रहे हैं सिर्फ अटेंशन ग्रैप करने के लिए और इससे ज्यादा कुछ नहीं है क्योंकि वहाँ के लोग का मानना था कि उन्हें बस फेमस होना है और इसलिए ये सब लोग इनका नौटंकी चल रहा है और ऐसे में जब तेजस्वे प्रकाश को और करन कुंद्रा को साथ में देखा जाता था तो लोगों ने इसको बस ऐसे ही मजाक में लिया था लेकिन सच्चाई तब हुई और जटका तो तब लगा जब लोगों ने मतलब इन दोनों ने भाई बिग बॉस के बाहर भी अपना प्यार का परमान जारी रखा था और ऐसे में लोगों के होश उड़ गय थे और तब से ये दोनों कपल को काफी ज्यादा लाइम लाइट में देखा गया ये दोनों की जोड़ी को काफी ज्यादा लोग पसंद करते हैं कैसे थे इनके पास्ट के लव रिलेशन्शिप वैसे देखा जाए तो ऐसा कोई नहीं है जिसका पास्ट ना हो और कोई रिलेशन्शिप ना पना हो और ऐसे में अगर करन कुंद्रा की बात करें तो जी हाँ वो काफी ज्यादा छुपे रुस्तम इनसान है क्योंकि उन्होंने एक नहीं बलकि दो-दो ऐसे कही रिश्टे रखे हैं जी हाँ आप यह सुनकर थोड़ा सा आपको धक्का लगा होगा लेकिन करन कुंद्रा थे करन कुंद्रा का पहला रिलेशन्शिप 2015 में कितनी है महाबबते की लीड आक्ट्रेस क्रितिका कामरा के साथ में था जी हाँ ये क्रितिका कामरा के साथ में वो लीड के तौर पर दोनों काम कर रहे थे और ऐसे में दोनों को काम करते करते प्यार हो गया था लेकिन क्रितिका कामरा के फामली की तरफ से उन्हें सपोर्ट नहीं मिला और जिसके बाद में दोनों का ब्रेक अप हो गया और जिसके बाद अब उनकी कहानी जुड़ती है अनुशा डांडेकर के साथ में ये कहानी थोड़ी सी यूनीक है क्योंकि करन कुंद्रा और अनुशा डांडेकर एरपोर्ट पे मिले थे जहां पर दोनों को first sight love हुआ और जिसके बाद से दोनों की बात्चेट के शुरुआत हुई और फिर ये प्यार में बदल गया देखा जाए तो दोनों live in relationship में रह रहे थे और ऐसे में प्यार इनके बीच में काफी था लेकिन कुछ misunderstanding की वज़े से दोनों की बीच में ब्रेक अप हो गया और उसके बाद से फिर उन्हें देखा गया बिग बॉस में जी हाँ बिग बॉस में देखने के बाद उनकी शुरुआत हुई हमारी तेजस्वी प्रकाश से और अभी तक कि ये काफी जादा अच्छा चल रहा है इनका रश्ता वेल अगर इनके प्रेजन सिचुरेशनशिप की बात करें करन कुंद्रो और तेजसी प्रकाश देखा जाए तो दोनों अपने क्यूट क्यूट हरकतों की वज़े से हमेशा लाइम लाइट में बने रहते हैं पर ऐसे में अक्सर हमने ऐसा सुना है कि उनकी ब्रेक अप की खबरे आती हैं क्यूं क्यूंकि भाई साथ में नहीं है और ऐसे में नेटिजन्स का कहना है कि दोनों का ब्रेक अप हो गया है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है हाल ही में उन्होंने ब्रेक अप को लेकर अपनी साइलेंस भी तोड़ी थी वैसे ये कोई पहली बार नहीं है कि उनकी ब्रेक अप की खबरे आई हो इससे पहले भी कई बार उनकी ब्रेक अप की खबरे आई थी और देखा जाए तो अभी अगर present situation की बात करी तो दोनों काफी ज्यादा खुश हैं लेकिन लोग अटकली बहुत लगाते हैं उनकी break up को लेकर पर ऐसा कुछ नहीं है बात करी अगर इनके शादी की तो शादी दोनों करने वाले थे वो भी 2023 में लेकर नहीं हो पाई क्योंकि उनके आने वाले जो projects उनके on the way थे इस कारण दोनों ने शादी के dates को delay कर दिया और ऐसे में इनका शादी का project cancel हो गया वैल अगर बात करें दोनों ने कितने projects की हैं साथ में तो वैसे ये 2015 में बिग बॉस करने के बाद में इनके दो song आई थी पहली थी बारिश और दूसरी थी रुला देती है ये दोनों में ही दोनों साथ नजार आया और काफी ज्यादा लोगों ने इसे पसंद भी किया था जी हाँ वैसे ये दोनों का hashtag काफी ज्यादा चलता है तो ऐसे में दोनों को काफी ज्यादा पसंद किया गया था इस songs में वैसे लोगों की इच्छा ये भी है कि दोनों साथ में कोई ना कोई बड़ा प्रोजेक्ट करें जैसे सीरियल या फिर मूवी क्योंकि करन कुंद्वा एक मूवी में भी काम कर चुके हैं अगर आपको ये जानकारी नहीं थी तो मैं बता देती हूँ बात करें फैंस को लेकर इनका इतना ज़्यादा क्रेस क्यूं है कीविश हाँ क्योंकि 2015 में बेग बॉस कर रहे थे इनकी जो नोक जोकिंग इसमें दिखाई गई थी और ऐसे में दोनों जन जो साथ में रहते हैं इसके विज़ से फैन्स काफी ज्यादा इने पसंद करते हैं इनकी क्यूट-क्यूट हरकते लोगों को काफी ज्यादा पसंद आती है देखा जाये तो इन्होंने साथ में काम करने के बाद में अब इनका आगे कौन सा प्रजेक्ट होगा और शादी ये कप करेंगे ये सबसे बड़ा सवाल है क्या आपको ये जोड़ी पसद आती है ये हमें कमेंट सेक्शन में लेकर ज़रूर बताएं वैल ऐसे ही और नई स्टोरीज के लिए बने रही है बजो का प्यार कियन कई बातों के साथ में मैं लेती हूँ अभी के लिए विदा फिराओं की न्यू स्टोरी के साथ